छाले पड़ सकते हैं, बर्निंग हो सकती है, आपके मेलानोसाइट्स की डेथ भी हो सकती है। इनफैक्ट अगर आप कोई ऐसा काम करते हैं जहाँ पे फील्ड वर्क बहुत ज़्यादा है और अभी गर्मियाँ हो रही हैं, आपको एस पी एफ फिफ्टी प्लस वाला सनस्क्रीन यूज़ करना चाहिए ताकि आपको ओवर sun exposure ना हो जाए। ये है आर्ट, ये है आर्ट ऑफ रिपिगमेंटेशन जो कि Kayakalp Global के डॉक्टर्स ने पिछले तीस सालों में मास्टर कर लिया है। नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सब? आपका सभी का स्वागत है Kayakalp Global की एक और इन्फॉर्मेशन वाली वीडियो पे। आज मैं आपके सामने डॉक्टर सम्यक धवन लेके आया हूँ। गर्मियों में कैसे अपने safed daag का ध्यान रखें, गर्मियों में अपने safed daag को बढ़ने से कैसे रोकें। आज की वीडियो में हम बात करेंगे कैसे हम अपने आप को बचा सकते हैं यदि हमें safed daag है, कैसे हम अपने safed daag को बढ़ने से रोक सकते हैं और ऐसी क्या चीज़ें चार या पांच हम करें जिससे कि हमारा safed daag एग्रीवेट ना हो, बढ़े ना। गाइस, सबसे पहले बात करते हैं कि आखिर Summers में ऐसा क्या हो रहा है, एक्सट्रीम हीट में धूप की वजह से ऐसा क्या हो रहा है कि हमें ये वीडियो बनानी पड़ रही है। गाइस, एज ए डॉक्टर मैं आपको इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूँ कि जितने भी Vitiligo के पेशेंट्स होते हैं, अगर मैं मेडिकली बात करूँ, पंद्रह से बीस परसेंट पेशेंट्स को कहते हैं फोटोसेंसिटाइजर्स। फोटोसेंसिटाइजर्स का मतलब है वो safed daag के रोगी जिनका कि धूप की वजह से safed daag बढ़ जाता है, जिनका कि धूप की वजह से safed daag और ख़राब हो जाता है। आज मैं आपको इसके बारे में बताऊंगा और इसके पीछे की साइंटिफिक प्रोसेस के बारे में समझाऊंगा। गाइस, हमारे स्किन के अंदर जो रंग बनाने वाले सेल्स होते हैं उन्हें हम कहते हैं मेलानोसाइट्स, राइट? ये तो अब अभी तक आपको पता चल ही चुका है। रंग बनाने वाली कोशिकाओं को हम कहते हैं मेलानोसाइट। साइट माने सेल, मेलानो माने कलर, तो कलर बनाने वाले सेल को हम कहते हैं मेलानोसाइट। Vitiligo पेशेंट्स में हमारे शरीर के अंदर, चाहे उसको आप आयुर्वेद में पित्त कह लो, चाहे आप उसको एलोपैथी में ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस कह लो, आप उसे कोई भी नाम दे दो, ये ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस, ये पित्त आगे जाके हमारे इस रंग बनाने वाले सेल पे कर रही है हमला। हमला करने की वजह से क्या हो रहा है, वो मेलानिन, वो रंग नहीं बन पा रहा, जिसकी वजह से कि स्किन पे वाइट स्पॉट आ रहा है। अब धूप का इससे क्या कोरिलेशन है? गाइज, अगर मैं आपको एक बहुत ही लेमैन भाषा में समझाऊं, जैसे हम तवे पे रोटी सेकते हैं, आप मेरे साथ समझे मेरे मेटाफर को, अगर हम रोटी सेकते हैं और वो रोटी को हम दो सेकंड भी या पाँच सेकंड भी तवे पे एक्स्ट्रा छोड़ दें तो वो जल जाती है। सिमिलरली हमारे मेलानोसाइट्स बहुत ही सेंसिटिव सेल्स होते हैं हमारे स्किन पे। अगर अपनी स्किन का ध्यान ना रखा जाए धूप में तो वो नाजुक, वो सेंसिटिव मेलानोसाइट्स की डेथ हो सकती है, और अगर वो सेल्स की डेथ हो जाएगी तो जाहिर सी बात है वो मेलानिन पिगमेंट नहीं बन पाएगा। इसीलिए जो ये 15 से 20 परसेंट वाली पॉपुलेशन है जो फोटोसेंसिटाइजर्स है, उनको अपने safed daag का, अपनी स्किन का और भी ज़्यादा ध्यान रखना चाहिए। अब ये पहचानने का कोई तरीका नहीं है कि क्या मुझे जो safed daag हुआ है, क्या मैं फोटोसेंसिटाइज़र वाली कैटेगरी में फॉल करता हूँ कि नहीं। ये थोड़े महीनों बाद ही जैसे जैसे आपका safed daag आगे प्रोग्रेस करेगा, आप अपनी जर्नी में आगे बढ़ेंगे, तो ही आपको पता चलेगा कि नहीं, मैं जब भी धूप में जाता हूँ मेरा तो safed daag ख़राब होता है। That means you are a photosensitizer and आपको और ज़्यादा ध्यान देना चाहिए अपनी स्किन का। तो ये था साइंटिफिकली मैंने आपको बताया कि बहुत ज़्यादा अगर एक्सट्रीम हीट हो तो मेलानोसाइट्स यानी कि रंग बनाने वाली कोशिकाओं की मृत्यु भी हो सकती है। इसीलिए मैं अपनी हर वीडियो में कहता हूँ कि controlled sun exposure is required. पाँच मिनट, दस से पंद्रह मिनट की धूप ही चाहिए, उससे ज़्यादा धूप नहीं दिखानी है। अगर आप कोई भी कॉम्बिनेशन थेरेपी यूज़ कर रहे हैं, अगर आप कोई भी ऑइंटमेंट लगा रहे हैं अपने स्किन पे, अगर आप घर पे बापची लगा रहे हैं, हमारे सरगन प्लस ऑइंटमेंट लगा रहे हैं, किसी और की ऑइंटमेंट लगा रहे हैं, controlled sun exposure is very very important. और कंट्रोल्ड sun exposure एक ऐसा ट्रिकी वर्ड है जो मैंने बोल तो दिया है अभी, लेकिन वो कंट्रोल सिर्फ एक एक्सपीरियंस डॉक्टर को ही पता है कि पाँच मिनट करना है कि पंद्रह मिनट करना है। कुछ कुछ लोगों में जिनकी स्किन बेयर कर सकती है थर्टी मिनट्स भी कर सकते हैं, जिसका safed daag पुराना होता है। लेकिन यहीं पे कला आती है एक एक्सपीरियंस डॉक्टर की कि किस पेशेंट को, कि बच्चा है तो पाँच मिनट, चेहरे पे है तो बिल्कुल धूप नहीं लगाना, अगर बहुत पुराने स्पॉट पे है, हड्डी वाले एरिया पे है और पेशेंट झेल सकता है, मे बी बीस मिनट भी ले जाएं। ये चीज़ है एक इंटीग्रेटेड अप्रोच, एक डॉक्टर की नज़र, एक एक्सपीरियंस, जहाँ पे पता चलता है कि आखिर कंट्रोल्ड sun exposure कितना किसको देना है। गाइज ये थी मैंने आपको बताया मेडिकली क्यों इंपॉर्टेंट है धूप में ध्यान रखना। अब क्या इसका मतलब है कि हमें तो यही सिखाया गया था कि हमें धूप दिखाना है, हमें धूप दिखाना है, तो सर तो आज कह रहे हैं कि धूप से ख़राब होता है, कभी ये ये कहते हैं, कभी ये ये कहते हैं, इन्हें खुद तो कुछ पता नहीं है और ये वीडियो बनाने चले जाते हैं, पता नहीं इनको डिग्री किसने दे दी पीछे एम बी बी एस की। ऐसा भी कॉमेंट आएगा I am sure, जो आधी वीडियो देख के छोड़ देंगे ना पिछले पहले दो मिनट, वो यही कॉमेंट करेंगे। लेकिन अभी तक अगर आप ये वीडियो देख रहे हो तो मैं आपको इसका भी आंसर दे देता हूँ। Phototherapy is absolutely important after cutaneous immunomodulation. अब ये मैंने क्या बोला, क्यूटेनियस इम्यूनोमॉड्यूलेशन का मतलब है कोई भी स्किन पे यदि हम ऑइंटमेंट लगाते हैं वो हमारी स्किन की इम्यूनोमॉड्यूलेशन करती है। इम्यूनोमॉड्यूलेशन का मतलब होता है उसकी इम्यूनिटी को मॉड्यूलेट करती है, और यही हर्ब्स हैं जो हमारे सोरलिन्स जिसे हम कहते हैं, ये सोरलिन्स करती हैं क्यूटेनियस इम्यूनोमॉड्यूलेशन, और इसको लगाने के बाद जब हम कंट्रोल्ड sun exposure करते हैं तो रीपिगमेंटेशन होती है। दोबारा मैं आपको आम भाषा में बताता हूँ, मलहम लगा के जब हमारे स्किन के सेल्स स्टिमुलेट होते हैं, उसके बाद यदि 10 से 15 मिनट की धूप दिखाई दिखाई जाए तब रंग बनता है। यदि उससे अधिक कर दी जाए तो छाले पड़ सकते हैं, बर्निंग हो सकती है, आपके मेलानोसाइट्स की डेथ भी हो सकती है। इनफैक्ट अगर आप कोई ऐसा काम करते हैं जहाँ पे फील्ड वर्क बहुत ज़्यादा है और अभी गर्मियाँ हो रही हैं, आपको एस पी एफ फिफ्टी प्लस वाला सनस्क्रीन यूज़ करना चाहिए ताकि आपको ओवर sun exposure ना हो जाए। ये है आर्ट। ये है आर्ट ऑफ रीपिगमेंटेशन, जो कि Kayakalp Global के डॉक्टर्स ने पिछले 30 सालों में मास्टर कर लिया है। हमें पता है कौन से पेशेंट को कितनी धूप दिखवानी है, कौन सा पेशेंट अपने ऑक्यूपेशन के हिसाब से सनस्क्रीन लगाएगा या नहीं लगाएगा, और कौन से पेशेंट को सरगन लगानी है, कौन से पेशेंट को सरगन नहीं लगानी है, कौन से बॉडी पार्ट पे लगानी है। इसलिए बार बार बोलता हूँ कि फ़ोटो भेज के इलाज शुरू करें। ऑनलाइन कहीं से भी अमेज़ॉन या फ्लिपकार्ट से मल्लम मंगवा के अपने स्किन और अपने पैसे के साथ एक्सपेरिमेंट ना करें। गाइस, ये थी आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ आया हो कि धूप का क्या रोल है। यदि आप कुछ टिप्स चाहते हैं तो मैं आपको क्विकली बता देता हूँ कि देखिए, पानी पिएं, अपने स्किन का मॉइस्चर कंटेंट बना के रखें, ब्रीदी कपड़े पहने, खुले खुले कपड़े पहने जिसमें से ना लिनन के कपड़े हो गए, कॉटन के कपड़े हो गए, काले कपड़े अवॉइड करें। काला रंग जो होता है वो धूप को अब्जॉर्ब करता है, जिससे कि गर्मी बढ़ सकती है। स्वेटिंग अवॉइड करें, अगर स्वेटिंग बहुत ज़्यादा हो रही है तो आप बार बार उसको पोंछें या रात को नहा लें एक बार दोबारा सोने से पहले। इस प्रकार पाउडर लगा के रखें ताकि आपका स्वेट अब्जॉर्ब हो जाए। इस तरीके से आप कुछ टेक्निक्स यूज़ कर सकते हैं। सनस्क्रीन मैंने आपको बताया, यदि आप स्कूटी चलाते हैं, बाइक चलाते हैं तो स्लीव्स पहन सकते हैं, स्कार्फ पहन सकते हैं, चश्मा लगा सकते हैं अगर आपको वाइट स्पॉट्स है। कवर करके रखिए अपने वाइट स्पॉट्स को ताकि डायरेक्ट आप कांटेक्ट में ना आए धूप के। मेरा नाम है डॉक्टर सम्यक धवन। उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो। चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।